तो फ्रेंड क्या आप भी अपने स्नैपचैट अकाउंट को परमानेंटली हमेशा के लिए डिलीट करना चाहते हैं? तो फ्रेंड आज की इस वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगा कि आप अपने स्नैपचैट अकाउंट को परमानेंटली हमेशा के लिए कैसे डिलीट कर सकते हैं। तो फ्रेंड अगर आप भी अपने स्नैपचैट अकाउंट को डिलीट करना चाहते हैं हमेशा के लिए परमानेंटली, तो फिर इस वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो फ्रेंड मेरा नाम है अमन और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। तो फ्रेंड बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड सबसे पहले आपको अपने स्नैपचैट अकाउंट को डिलीट करने के लिए आपको करना क्या है, सबसे पहले फ्रेंड आपको अपना स्नैपचैट अकाउंट को ओपन करना है। तो जैसे कि देख सकते हो यहाँ पे हमारा स्नैपचैट का एप्लीकेशन है। सिंपल सा यहाँ पे इस तरीका से आपका भी स्नैपचैट का एप्लीकेशन होगा। सिंपल सा इसको यहाँ पे ओपन करनी है। जैसे ओपन कीजिएगा तो यहाँ पे कुछ इस तरीका से आपका स्नैपचैट ओपन होगा। अब फ्रेंड आपको करना क्या है, यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे कोने में प्रोफाइल का ऑप्शन है। सिंपल सा इसी प्रोफाइल के ऊपर क्लिक करनी है। जैसे क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने एक ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। अब फ्रेंड आपको करना क्या है, यहाँ पे देख सकते हो कोने में सेटिंग का ऑप्शन, सिंपल सा इसी सेटिंग वाले ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक कर देनी है। जैसे क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने यहाँ पे कुछ इस तरीका का पेज ओपन होगा। अब फ्रेंड आपको यहाँ पे थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करनी है और जैसे ही नीचे स्क्रॉल डाउन कीजिएगा तो यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा फ्रेंड, यहाँ पे देख सकते हो लिखा हुआ है I need help. यहाँ पे सिंपल सा आपको यहाँ पे I need help के ऊपर क्लिक करनी है। जैसे क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने एक ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। अब फ्रेंड आपको करना क्या है, यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे ये सर्च वाला ऑप्शन दिया हुआ है। आपको फ्रेंड यहाँ पे कुछ नहीं करना है, आपको यहाँ पे सिंपल सा एक बार क्लिक करनी है। जैसे क्लिक कीजिएगा तो देख सकते हो यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन बाहर निकल के आ गया है। अब फ्रेंड आपको तो अपना स्नैपचैट का अकाउंट को डिलीट करना है, तो उसके लिए आपको करना क्या है, डिलीट करने के लिए यहाँ पे देख सकते हो सबसे फर्स्ट पे ही लिखा हुआ है डिलीट your account. आपको सिंपल सा यहाँ पे ये डिलीट your account के ऊपर सबसे फर्स्ट वाले के ऊपर क्लिक करनी है। जैसे क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने एक ऐसा पेज ओपन होगा। अब फ्रेंड आपको करना क्या है, यहाँ पे थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और जैसे ही नीचे स्क्रॉल डाउन कीजिएगा तो यहाँ पे आपके सामने एक ऐसा पेज ओपन होगा। फ्रेंड आपको यहाँ पे एक बात ध्यान रखना है, अगर फ्रेंड आप अपना स्नैपचैट अकाउंट को एंड्रॉइड फोन में यूज करते हैं तो फ्रेंड देख सकते हो यहाँ पे एंड्रॉइड यूजर के लिए है। अगर आप आईफोन में यूज करते हैं स्नैपचैट को तो उसके लिए यहाँ पे नीचे वाले को क्लिक करना है। अब फ्रेंड आपको मैं बताता हूँ, मान लिया जाए कि आप एक एंड्रॉइड फोन को यूज करते हैं तो उसके लिए फ्रेंड आपको करना क्या है, तो देख सकते हो यहाँ पे लिखा हुआ है स्नैपचैट अकाउंट पोर्टल। अगर फ्रेंड आप एंड्रॉइड फोन में यूज करते हैं तो आपको सिंपल सा यहाँ पे यहाँ पे स्नैपचैट अकाउंट पोर्टल यहाँ पे ये जो लिखा हुआ है सिंपल सा इसी के ऊपर आपको क्लिक करनी है। जैसे क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने एक ऐसा पेज ओपन होना स्टार्ट हो जाएगा। देख सकते हो यहाँ पे एक ऐसा पेज ओपन हो चुका है। अब फ्रेंड आपको करना क्या है, यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। देख सकते हो यहाँ पे ही नीचे में लिखा हुआ है डिलीट my account. आपको सिंपल सा यहाँ पे ये डिलीट my account के ऊपर क्लिक करनी है। जैसे ही डिलीट my account के ऊपर क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने एक ऐसा पेज ओपन होगा। अब फ्रेंड यहाँ पे आपका अकाउंट अभी भी डिलीट नहीं हुआ है। फ्रेंड आपको यहाँ पे एक और सेटिंग करना है। आपको यहाँ पे थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करनी है। जैसे नीचे स्क्रॉल डाउन कीजिएगा तो यहाँ पे ऊपर में आपका यूजर नेम है और फ्रेंड यहाँ पे आपसे पासवर्ड मांगेगा, तो आपको यहाँ पे अपना पासवर्ड को फिल करना है। तो मैं यहाँ पे अपना पासवर्ड को फिल कर देता हूँ और पासवर्ड को फिल कर देने के बाद यहाँ पे देख सकते हो लिखा हुआ है कंटिन्यू। सिंपल सा यहाँ पे आप कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करनी है और जैसे ही कंटिन्यू के ऊपर क्लिक कीजिएगा तो फ्रेंड आपका जो अकाउंट होगा यहाँ पे परमानेंटली डिलीट हो जाएगा। देख सकते हो यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है डिलीट अकाउंट, यानी कि फ्रेंड यहाँ से आपका अकाउंट डिलीट हो जाएगा। अब फ्रेंड आपको करना क्या है, आपको एक बात ध्यान देना है फ्रेंड, यहाँ पे देख सकते हो साफ साफ बता रहा है कि अगर आप अपने अकाउंट को फिर से रीएक्टिवेट करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे तीस दिन के अंदर फिर से आपको अपने स्नैपचैट अकाउंट को लॉगिन करना है। और फ्रेंड आप अपने स्नैपचैट अकाउंट को फिर से यहाँ से लॉगिन कर सकते हो, यानी कि रिकवर कर सकते हो। और फ्रेंड अगर आप चाहते हो हमेशा के लिए डिलीट ही हो जाए तो फ्रेंड आपको अपने अकाउंट को तीस दिन तक लॉगिन नहीं करना है। और फ्रेंड इस तरीका से आप अपने स्नैपचैट अकाउंट को परमानेंटली हमेशा के लिए डिलीट कर सकते हो।